Students, welcome to the class. आज की Worksheet में Pythagoras Theorem और उसके Converse को समझना होगा। पाइथागोरस Theorem हमने क्लास सेवन से स्टार्ट कर दिया था। In a right triangle the square of the hypotenuse is equal to the sum of the squares of the other two side. ये Pythagoras Theorem का स्टेटमेंट है जिसे आपको याद रखना चाहिए, ये आपको लर्न रखना चाहिए। स्टेटमेंट ये आपको बोलनी आनी चाहिए। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब भी कोई राइट ट्रायंगल होगा, Pythagoras Theorem सिर्फ राइट ट्रायंगल के अंदर ही होती है, सिर्फ राइट ट्रायंगल में होती है। जैसे हमने यहाँ राइट ट्रायंगल बनाया है, यहाँ पर ये जो बी पार्ट है, ये ए बी सी, बी पर 90 डिग्री है। Square of the hypotenuse, hypotenuse कौन सा होता है? जो 90 डिग्री के अपोजिट होता है। अगर ये 90 है, इसके अपोजिट चलिए ये, तो ए सी इसका हो गया हाइपोटेन्यूज, ठीक है, इसको बोलते हैं हाइपोटेन्यूज। और ये तुम्हारा आधार या बेस हो गया और ये तुम्हारा परपेंडिकुलर या लंब हो गया। Is equal to the sum of the squares of other two sides. तो square of the hypotenuse, hypotenuse का square is equal to the sum, sum of other two sides. Other sides क्या है? जिसको हम पी बोल रहे हैं और एक को हम बी बोल रहे हैं, बेस, एक को परपेंडिकुलर बोल रहे हैं। तो ये आपका पाइथागोरस का मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, ठीक है। इसमें ये पहचान होनी चाहिए कि 90 के जो अपोजिट होता है वो हाइपोटेन्यूज होता है। बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि हाइपोटेन्यूज कौन सी साइड है, और वैसे भी देखने में आपको पता चलेगा जो लंबी साइड होती है वही हमारी हाइपोटेन्यूज होती है, ठीक है। अब हम इसको लेके चलते हैं आगे। हमारे पास एक ट्रायंगल दे रखा है, आज हम इसका प्रूफ करेंगे, and this is also very important. यहाँ पर ये ट्रायंगल है ए बी सी, बी पर 90 डिग्री है और बी से हमने डी पर एक 90 डिग्री ड्रॉप किया है। ये देखिए, you are given a triangle, हमें एक ट्रायंगल गिवन है जिसमें ए बी सी ट्रायंगल है, बी पर वो 90 डिग्री है। This is 90 degree at B, right angle at B. हमें प्रूव करना है A C square equal to A B square plus B C square. क्यों? बी के अपोजिट साइड ही हाइपोटेन्यूज होगी, तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर क्या हुआ? ए सी स्क्वायर, ठीक है। और दूसरी दोनों साइड्स क्या होगी? ए बी और बी सी, इनका square, A B square plus B C square, sum of the other two sides, ठीक है। ये समझ आया क्या चीज़ प्रूव करनी है और ऐसा क्यों लिखा गया है। अब आगे आप चलिए, कंस्ट्रक्शन हमने किया, draw B D perpendicular to A C. आपने गिवन लिख दिया, टू प्रूव लिख दिया, कंस्ट्रक्शन लिख दिया। अब आप प्रूफ पे चलते हैं। As B D is perpendicular to A C, B D A C के परपेंडिकुलर है, so will use the theorem 6.7। If a perpendicular, जो कि यहाँ पर बी डी है, अगर कोई परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जाता है वर्टेक्स से, और वर्टेक्स या शीर्ष यहाँ पर क्या है बी, राइट एंगल से, किसी राइट एंगल ट्राइंगल के वर्टेक्स से अगर कोई परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं हाइपोटेन्यूज के ऊपर, हाइपोटेन्यूज यहाँ पर क्या है, ए सी, अगर हम 90 डिग्री वाले एंगल से वर्टेक्स से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं हाइपोटेन्यूज पर, then triangles on the both side of the perpendicular, तो इस परपेंडिकुलर के दोनों साइड में एक ट्राइंगल ये बन गया, ट्राइंगल ए बी डी, एक ट्राइंगल ये बन गया। ये दोनों ट्राइंगल्स जो होंगे they are similar to the whole triangle. वो दोनों पूरे ट्राइंगल, जो मेन ट्राइंगल था आपका, मेन ट्राइंगल क्या था, ए बी सी, उसके सिमिलर होंगे। ठीक है, तो यानी जब भी ये कंडीशन ऐसे होगी तो हमारे पास जो भी दो ट्राइंगल्स बने वो उसके सिमिलर होंगे। तो अब हम इसको देखते हैं कि क्या होगा। अब यहाँ पर अगर हम इस थ्योरम को होल्ड कर रहे हैं तो हम ये देखते हैं कि triangle A D B A B C के सिमिलर होगा। ठीक है, हमारी पिक्चर इस तरीके से थी कि हमने कैसे बनाया था ए बी सी ट्राइंगल, ये बी है यहाँ पे 90 डिग्री, यहाँ से हमने डी ड्रॉप किया था, ये ए था और ये सी था। तो ए डी बी ट्राइंगल, ये जो छोटा वाला ट्राइंगल बना है ये full A B C, complete A B C के सिमिलर है। इसी तरीके से जो बी डी सी दूसरा ट्राइंगल बना है ये सिमिलर है ए बी सी के। ठीक है, बाय यूजिंग दिस थ्योरम ये आपको क्लियर हो गया। तो जब ऐसा होता है तो क्या होता है, अब सिमिलैरिटी के रूल्स में आपने देखा ही है कि जब दो ट्राइंगल्स को हम सिमिलर बोलते हैं, पिछली वर्कशीट्स में हमने डिस्कस किया था, तो उसके साइड्स प्रोपोर्शंस में होती हैं। अब ये दोनों सिमिलर क्यों हैं, आप ये भी देख सकते हो, ये दोनों इसलिए सिमिलर हैं कि यहाँ पर एक एंगल तो बी 90 है और यहाँ पर बी डी 90 है और एंगल ए दोनों में एक जैसा एंगल है, तो दो एंगल सेम हो गए ना, तो ए ए सिमिलैरिटी रूल से हम बोल सकते हैं ये दोनों ट्राइंगल्स सिमिलर हैं। यहाँ पर भी ए ए सिमिलैरिटी रूल होगा, एंगल बी 90 है, एंगल डी भी 90 है और एंगल सी दोनों में एक जैसा है, जो भी उसकी वैल्यू है दोनों में सेम है, तो दो एंगल सेम हो गए। आपके एक ट्राइंगल के अंदर अगर दो एंगल सेम हो तो तीसरा ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाता है ट्राइंगल सम प्रॉपर्टी से। तो ए ए ए सिमिलैरिटी रूल बोलें या ए ए सिमिलैरिटी रूल बोलें, एक ही बात है। हाँ, इट डजेंट मैटर, दो बराबर हो गए तो तीसरा बराबर होगा ही होगा। ठीक है, तो हम ये बोल देंगे कि ए सिमिलैरिटी रूल से दोनों ये बराबर हैं और आप ये बोल सकते हो बाय यूजिंग दिस थ्योरम दोनों ट्राइंगल्स सिमिलर हैं आपके। ठीक है, सिमिलर है, समरूप है। ठीक है, बराबर नहीं, बराबर होता है कॉन्ग्रुएंसी, सर्वांग समता। हम बोल रहे हैं यहाँ पे ये समरूप है, एक जैसे रूप के हैं, एक जैसे आकार के हैं, पर माप अलग होता है इनका। As the sides of the similar triangles are in the same ratio, जब भी दो ट्राइंगल सिमिलर होते हैं इनकी साइड सेम रेशियो में होती है। तो अब आप देखो हमने कैसे लिया, A D upon A B, तो आपका क्या आ गया, A D upon A B. ठीक है, इज इक्वल टू नेक्स्ट में आप लोगे ए बी पहला और आखिरी, पहला और आखिरी A B upon A C, और एक आपने ले लिया ए डी, आगे वाले दो A D upon A B, A D upon A B हमने लिख दिया था, A B upon A C. ये समझ आया ना कैसे लिखा है। अब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इससे करेंगे, तो आपका A B A B multiply होके क्या आ जाएगा, ए बी स्क्वायर, और दूसरी साइड क्या रहेगा, ए सी इंटू ए डी। ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इक्वेशन आ गई है यहाँ पर। ठीक है, अब ऐसे ही हम दूसरा वाला लेते हैं, दो ट्राइंगल्स जो सिमिलर हैं उनको हम देखते हैं कि वहाँ पर क्या आ रहा है। यहाँ पर आपका बी डी सी सिमिलर है ए बी सी के, ठीक है, ये दोनों समरूप हैं। तो अब आप क्या लोगे, जैसे आपने लिया सी डी, अगर आप सी डी ले रहे हो इधर तो यहाँ पर आएगा बी सी, पीछे वाले दो लिए यहाँ पे तो इसमें भी ये, तो आपका हो जाएगा C D upon B C is equal to, फिर आपने लिया बी सी पहला और आखिरी, आपने लिया बी सी, बी सी और यहाँ पर आ जाएगा ए सी, तो बी सी अपॉन ए सी। अब फिर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे जैसे सिंपल इक्वेशंस में करते हैं, B C B C multiply होके आ जाएगा B C square, B C का वर्ग, और C D into A C is equal to C D multiply A C. तो ये चीज़ आ गई आपकी सेकंड इक्वेशन। क्लियर हो गया कैसे आई है, है ना। पिछली वर्कशीट्स में हमने अच्छे से देखा है कि सर्वांग समता में और समरूपता में, कॉन्ग्रुएंसी में और सिमिलैरिटी में किस तरह हम कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स और एंगल्स को लिखते हैं। ठीक है, अब ये दोनों जब इक्वल हो गए, अब नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, इक्वेशन वन और टू हमारे पास आ गया है, तो अब हम क्या करेंगे, हम इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देंगे। इक्वेशंस वन और टू को हमने ऐड कर दिया, तो अब ए डी इंटू ए सी एक तरफ में है और सी डी इंटू ए सी एक तरफ में, तो ये आपने ये सारा एक साइड में लिख दिया। ये लेफ्ट हैंड साइड वाले आपस में ये इससे ऐड हुआ, लेफ्ट हैंड लेफ्ट हैंड में ऐड होता है और right hand side right hand side में ऐड होती है, तो राइट हैंड साइड ये आ गया A B square plus B C square. अब आप ये देखो इन दोनों के अंदर एक कॉमन चीज़ है, क्या कॉमन है जो दोनों के पास है, देखिए यहाँ पर क्या कॉमन है, कौन सी साइड ऐसी है, आप देख रहे हो दोनों के पास ए सी है। ठीक है, तो ए सी को बाहर कॉमन निकाल लिया, अंदर रह गया ए डी और सी डी, तो bracket A D plus C D is equal to A B square, right hand side वैसे के वैसे चल रही है। अब ए डी और सी डी को जब आप ऐड करोगे तो क्या आएगा, ए सी। हमने देखा तो जो ये हमारी साइड्स थी ये ऐसी थी, बी डी और ये ए था और ये सी था, तो जब आप A D plus C D इन दोनों को ऐड करोगे तो हमारी पूरी ए सी साइड बन जाएगी, तो ये ए सी आ गया। अब ए सी को ए सी से मल्टीप्लाई करोगे, A C square equal to A B square plus B C square. यही चीज़ प्रूव करनी थी ना हमें, यही था हमारा प्रूफ करने का, तो हो गया है प्रूफ। इस तरीके से हमने पाइथागोरस थ्योरम को प्रूव कर दिया। ओके।
यही था हमारा। इसको एक बार फिर से जल्दी से हम देखते हैं हिंदी मीडियम बच्चों के साथ में। हमारे पास एक समकोण त्रिभुज है जिसमें कर्ण का वर्ग, कर्ण हो गया तुम्हारा ये वाली साइड, ये कर्ण है हाइपोटेन्यूज, इसका वर्ग शेष दो भुजाएँ, शेष दो भुजाएँ एक आपका आधार हो गया, एक लंब हो गया, इनके वर्गों के योग के बराबर होता है। अब यहाँ पर हमें दिया गया ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें समकोण यहाँ पे बी पर है, बी समकोण है, और हमें सिद्ध करना है कि ए सी का वर्ग बराबर है ए बी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग, ठीक है, इनका वर्ग ए बी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग बराबर है ए सी का वर्ग, ठीक है। तो उसको सिद्ध सिद्ध करने के लिए हम क्या करेंगे, हमें दिया गया है, ये हेडिंग्स लिखनी ज़रूरी होती है, जैसे मैं हर वर्कशीट में ये आपको बता रही हूँ, दिया गया है सिद्ध करना आप ज़रूर लिखोगे, उसके बाद जो रचना है वो आप लिखोगे। रचना लिखने के बाद में अब हम उसकी उपत्ति पे यानी सोल्यूशन पे चलते हैं। तो हम देख रहे हैं कि हमने यहाँ पे बी से डी पर एक रचना कर दी, एक किसकी, नब्बे डिग्री की रचना कर दी, तो हम इसको बोलते हैं हमने एक लंब खींचा है बी डी ए सी के ऊपर। अब क्योंकि बी डी ए सी के ऊपर एक लंब है तो हम एक प्रमेय छः पॉइंट सात द्वारा हम जानते हैं यदि किसी समकोण त्रिभुज के समकोण वाले शीर्ष से, ये समकोण वाला शीर्ष है, इससे कर्ण पर लंब खींचा जाता है, ये कर्ण है आपका, समकोण वाले शीर्ष से हमने कर्ण पर एक लंब खींचा तो लंब के दोनों ओर के दो त्रिभुज, लंब के दोनों ओर कौन से त्रिभुज है, एक त्रिभुज ये है आपका ये वाला, और दूसरा त्रिभुज आपका ये वाला है। ये दोनों जो त्रिभुज होते हैं ये एक दूसरे के समरूप होते हैं, संपूर्ण त्रिभुज के समरूप होते हैं, दो त्रिभुज संपूर्ण त्रिभुज के समरूप और एक दूसरे के समरूप भी होते हैं। ये एक दूसरे के भी समरूप हैं और बड़े संपूर्ण त्रिभुज के भी समरूप हैं। तो अब हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पर क्योंकि आपने बोला कि ये एक दूसरे के समरूप हैं तो हमारे पास दो छोटे ट्राइंगल्स कौन से हैं, ए डी बी और ए बी सी। हमने इसको ले लिया, ए डी बी और ए बी सी एक दूसरे के समरूप हो गए, B D C A B C के समरूप हो गया। तो समरूप त्रिभुजों में क्योंकि भुजाएं एक ही अनुपात में होती हैं तो ए डी बटा ए बी और ए बी बटा ए सी आ गया। हमने अभी देखा ही था कैसे ये क्रॉस मल्टीप्लाई करके ये आ गया। इसी प्रकार ये भी आपने देखा होगा कैसे, और फिर हमने एक या दो को यहाँ पे जोड़ा तो यहाँ पर ए सी को हमने उभयनिष्ठ ले लिया और ए डी और सी डी जुड़ के, ए डी और सी डी जुड़ के पूरा ए सी आ गया। तो ए सी का वर्ग बराबर ए बी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग, ये हमारा सिद्ध हो गया पाइथागोरस प्रमेय में। ये अब इसको जल्दी से देखते हैं। तो हमारी मेन थ्योरम क्या थी, हमारे पास ये ट्रायंगल है ए बी सी, ये 90 डिग्री वाला हमारा कोण है, यहाँ से हमने एक परपेंडिकुलर या लंब बनाया डी के ऊपर। तो फर्स्ट स्टेप हमारा ये था कि उस प्रमेय द्वारा, या आप बोलोगे ए ए ए समरूपता सिद्धांत द्वारा हमने ए डी बी को पूरे बड़े त्रिभुज के समरूप सिद्ध कर दिया ए बी सी। या तो उस प्रमेय द्वारा आप लिखोगे जैसे वर्कशीट में, या ए ए समरूपता सिद्धांत से। तो अब आप उसके बाद लिख सकते हो कि ए डी बटा A B is equal to A B बटा ए सी। तो आपके पास आया ए डी बटा A B is equal to A B बटा ए सी। फिर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लोगे तो आ जाएगा A B square, A B का वर्ग बराबर A D into A C. इसको यहीं छोड़ दोगे इक्वेशन मार्क करके, ये आपकी एक मेन इक्वेशन हो जाएगी। उसके बाद दूसरा स्टेप आपके पास ये होगा कि आप ये दूसरे त्रिभुज को लिखोगे बी डी सी, तो ये आपका बी डी सी ये समरूप है, ये समरूपता का निशान होता है त्रिभुज पूरे ए बी सी के, ठीक है। अब ये भी समरूप है तो इनकी भुजाएं भी अनुपात में होंगी, कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स रेशियो में होंगे। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे जैसे हमने पीछे वाली दो साइड्स लिखी, सी डी बटा बी सी बराबर है, अगर आप सी डी ले रहे हो तो उसके साथ ये बी सी हुआ, और अगर फिर आप अगर बी सी लेते हो पहला और आखिरी तो यहाँ पर भी A C equal to B C बटा ए सी। जैसे बच्चों आप ये वाली साइड लिखते हो ना, आपको अपने आप समझ आ जाता है कि नीचे बी सी है तो मुझे वही वाला लिखना है जिसमें ऊपर बी सी आए, क्योंकि आगे फिर ये क्रॉस मल्टीप्लाई होता है, ठीक है ना। तो बी सी का वर्ग equal to C D into A C, क्योंकि जो ये आपकी संगत भुजाएं हैं तो तीन प्रकार से होती है ना, हम तीनों नहीं दिखा रहे, हम सिर्फ दो दिखा रहे हैं जिसकी हमें ज़रूरत है, तीसरी वाली को हम छोड़ रहे हैं। तो आप ये क्वेश्चन को देखकर ही आपको पता है कि क्या सिद्ध करना है, अपने आप देख सकते हो। यहाँ पर भी हमने कैसे चूज़ किया था, एक ए बी नीचे आए, एक ए बी ऊपर आए। यहाँ पे हमने चूज़ किया कि बी सी नीचे आए, एक बी सी ऊपर आए, तो अब आपका बी सी का वर्ग equal to C D into A C, ये दूसरी इक्वेशन हो गई आपकी, ठीक है। अब अगले स्टेप में हमने क्या करा था, इनको जोड़ दिया था, तो अब हम इनको जोड़ देंगे जब, तो हम क्या देखेंगे कि ये दोनों एक तरफ से ए, इसमें ये राइट में राइट जुड़ेगा तो आएगा ए बी का वर्ग जमा बी सी का वर्ग, ठीक है, और इधर आ जाएगा सी डी इंटू ए सी, ठीक है, C D into A C plus A D into A C. फिर आपने इस ए सी को कॉमन निकाल लिया, उभयनिष्ठ निकाल लिया, ठीक है। तो ये आपका ए सी बाहर निकल गया, इधर वही चीज़ रही, ए बी का वर्ग जमा बी सी का वर्ग इक्वल टू ए सी को बाहर कॉमन निकाल लिया तो अंदर रह गया C D plus A D, और जिसको जोड़ के बाद में ए सी इंटू ए सी, और ये तुम्हारा ए सी का वर्ग आ गया, ठीक है ना। ये थे आपके, तो बेसिकली तीन स्टेप्स थे। एक बार आपने इसको सिमिलर किया, एक बार दूसरे त्रिभुज को सिमिलर किया था, इसको समरूपता करा, इसका समरूपता का करा, और उसके बाद दोनों समीकरण जो आए उनको जोड़ा, बस जोड़ते ही आपकी पाइथागोरस प्रमेय सिद्ध हो गई। पाइथागोरस प्रमेय का विलोम भी होता है, यदि एक त्रिभुज में एक भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर है, यानी कि अगर ये चीज़ हो रहा होता है, ये कर्ण का वर्ग अगर परपेंडिकुलर यानी लंब और आधार यानी बेस के वर्ग के बराबर हो तो पहली भुजा के सम्मुख कोण, तो जो पहली भुजा के सम्मुख कोण होता है ये नब्बे होता है, पहली भुजा के सम्मुख कोण एक नब्बे कोण होता है, ठीक है। तो ये पहली भुजा आपकी कौन सी थी, वर्ग, ये थी आपकी विकर्ण कर्ण वाली, ठीक है, ये आपका 90 डिग्री होता है। इस कथन को हमें याद करना है, इसका हमें प्रूफ नहीं करना है, ठीक है, इसका नो प्रूफ, प्रूफ लर्न करने की जरूरत नहीं है। आगे पाइथागोरस का प्रूफ करना है, उसका Converse का प्रूफ आपको याद नहीं करना, सिर्फ इसकी स्टेटमेंट लर्न करनी है।
ठीक है, in a triangle if the square of one side is equal to the sum of the squares of other two sides then the angle opposite to the first side is a right angle. अगर ऐसा होता है कि एच का स्क्वायर पी के स्क्वायर और बी के स्क्वायर के बराबर होता है तो जो ये पहली साइड थी इसके अपोजिट जो एंगल होता है वो 90 होता है। ये Converse है आपका और इसकी सिर्फ स्टेटमेंट करनी है। पाइथागोरस का विलोम इसको हम कर चुके हैं, आगे चलते हैं। यहाँ पर ए बी सी एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है। समद्विबाहु यानी जिसकी दो भुजाएँ बराबर हो, समकोण यानी जिसमें एक 90 हो, जो सी पर समकोण यानी सी आपका 90 डिग्री है। सिद्ध कीजिए ए बी का वर्ग बराबर है दो ए सी का वर्ग। तो यहाँ पर ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज दिया है, समद्विबाहु त्रिभुज दिया है तो आप देख सकते हो कि इसके सामने वाली जो भुजा होती है तो सबसे बड़ी होती है, ये तो इसके बराबर हो नहीं सकती, ए, ए बी आपकी ए सी के बराबर नहीं हो सकती, क्योंकि जो 90 के बड़ सामने होती है वो तुम्हारी कर्ण होती है और वो सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है, सबसे बड़ी साइड होती है। ठीक है, तो आपकी कौन सी दो भुजाएँ बराबर होंगी, आपकी ये वाली और ये वाली ही बराबर होगी, ए सी बराबर होगी बी सी के। ठीक है, ये हमने खुद फाइंड आउट किया कि कौन सी बराबर होगी। आपको अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके ये सोचना है कि कौन सी दो भुजाएँ बराबर है, क्योंकि यहाँ पर इसने लिखा नहीं है कौन सी दो भुजाएँ बराबर है। ठीक है, और एंगल सी आपको 90 डिग्री दिया है, तो अब आप ये प्रमेय लिख दोगे, पाइथागोरस प्रमेय, ए बी का वर्ग, ये वाली बड़ी भुजा है तो इसका वर्ग बराबर है इसके वर्ग ए सी के वर्ग जमा बी सी के वर्ग, ये लिखा हुआ है। अब आपका ए सी और बी सी दोनों बराबर है तो इस बी सी की जगह हम ए सी लिख सकते हैं। ठीक है, और जब इन दोनों को इकट्ठे लिखोगे, क्योंकि ये दोनों एक जैसे हैं, समान पद हैं, तो उनको जोड़ा जा सकता है। उनको जोड़ेंगे कैसे, आगे का एक एक जुड़ जाता है तो आ जाता है टू ए सी का वर्ग। ठीक है, दो एक जैसी जो चीज़ें होती हैं उसको जोड़ा जा सकता है, तो ए बी वर्ग equal to two A C square. ठीक है, समझ आया? एक बार फिर से कर लेते हैं। यहाँ पर ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है, इसमें ये नहीं बताया कौन सी साइड्स बराबर है, लेकिन ये बताया एंगल सी 90 डिग्री है, तो हमें इसे प्रूव करना है। अब ये 90 है तो उसके अपोजिट साइड लॉन्गेस्ट होगी, इसीलिए ये साइड और ये साइड दोनों इक्वल हो गई। अब आपने पाइथागोरस थ्योरम लिखी, A B square equal to A C square plus B C square, ये आपकी लॉन्गेस्ट साइड है तो ये ए बी स्क्वायर है यहाँ पर। ठीक है, अब आपने उसके बाद नेक्स्ट क्या किया, बी सी को पुट कर दिया ए सी की टर्म्स में, क्योंकि हमें यहाँ पर ए बी और ए सी ही चाहिए। ये ए बी तो है, ये ए सी है, इस बी सी को हमें चेंज करना है, तो बी सी आपका ए सी के बराबर है, तो बी सी की जगह हमने ए सी का वर्ग लिख दिया। अब ए सी ए सी जुड़ गए तो टू ए सी का वर्ग आ गया, है ना। बहुत आसान, बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है, कई बार पेपर में आता है, बहुत ही ईजी है कि पाइथागोरस प्रमेय लगाइए आपने, पाइथागोरस लगा के आपने सिर्फ इस चीज़ को यूज़ कर लिया कि आइसोसेलेस ट्राइंगल है, तो कौन सी दो साइड्स इक्वल है ये पिक करना ही इसका सबसे बड़ा पॉइंट है। यहीं पर मिस्टेक होती है बच्चों से।
अब ये कुछ क्वेश्चंस हैं, त्रिभुज की भुजाएं नीचे दी गई हैं, निर्धारित कीजिए कि इनमें कौन सा समकोण त्रिभुज है। यहाँ पर कुछ साइड्स की हैं ट्रायंगल की, आपको पता लगाना है which one is right triangle. तो अगर हमें ये साइड्स दी हो तो हम पता लगा सकते हैं कि कौन सा राइट ट्रायंगल होगा। ये वाली देख के हम पता लगा सकते हैं। तो फर्स्ट लेते हैं हम लोग, फर्स्ट है आपका सिक्स सेंटीमीटर, एट सेंटीमीटर और टेन सेंटीमीटर। तो अब आपको पता है राइट ट्रायंगल वो होता है जिसमें पाइथागोरस प्रमेय होती है, पाइथागोरस थ्योरम होल्ड करती है। तो सिक्स का वर्ग हो गया आपका थर्टी सिक्स, एट का स्क्वायर हो गया सिक्सटी फोर। वर्ग कैसे निकालते हैं, सिक्स इंटू सिक्स, ठीक है, ये एट इंटू एट, टेन का square ten into ten, hundred आ गया। अब आप कोई दो साइड ऐड करके दीजिए, तो आप दो छोटी वाली ही हमें ऐड करनी चाहिए। सिक्सटी फोर और थर्टी सिक्स को हमने ऐड किया तो ये तुम्हारा हंड्रेड आता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि सिक्सटी फोर क्या था, सिक्स का स्क्वायर, थर्टी सिक्स क्या था, एट का, ये उल्टा लिख दिया है, ये आपका यहाँ पर आएगा, ये आपका आएगा एट का स्क्वायर, ये है एट का स्क्वायर और ये है सिक्स का स्क्वायर। सो एट का स्क्वायर प्लस सिक्स का square equal to ten square, ठीक है। तो ये पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे होल्ड हो रही है। हम बोलेंगे yes these are the sides of a right triangle. हाँ, ये एक समकोण त्रिभुज की भुजाएं हैं। अब दूसरा देखते हैं, आठ, आठ का वर्ग है चौंसठ, तेरह का वर्ग हुआ वन सिक्सटी नाइन, बारह का वर्ग हुआ एक सौ चवालीस। अब यहाँ पे दो छोटी वाली चौंसठ और एक सौ चवालीस, इन दोनों को जोड़ के देखते हैं क्या तीसरे के बराबर आ रही है, नहीं आ रही। और बाकी भी कोई कॉम्बिनेशन जोड़ के हो ही नहीं सकता, तो यहाँ पे कोई भी दो भुजाओं के वर्ग जोड़ के तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर नहीं आ रहा, तो ये एक समकोण त्रिभुज नहीं हो सकता। It is not a right triangle, ये एक राइट ट्रायंगल नहीं है, ये एक समकोण त्रिभुज नहीं है। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे एच का मान निकालना है। यहाँ पे एक सीढ़ी रखी है जो टेन मीटर लंबी है और यहाँ ये बिल्डिंग पे रखी है, ये पाँच मीटर है, ठीक है, दस मीटर और पाँच मीटर। तो बिल्डिंग की हाइट आपको निकालनी है, ठीक है। ये सीढ़ी है दस मीटर और ये पाँच मीटर, आपको बिल्डिंग की हाइट निकालनी है। तो ये बिल्डिंग की हाइट होगी एच। अब यहाँ पे हाइपोटेन्यूज कौन सा होगा, कर्ण कौन सा होगा, जो लंबी भुजा होती है। अब ये देखो जो बिल्डिंग है और जो ग्राउंड है ये एक दूसरे के साथ नाइन्टी हो गए। बिल्डिंग हमेशा ऐसी बनाई जाती है सीधी खड़ी होके, तो ये नब्बे ही होगा और नब्बे के सामने वाला आपका कर्ण या हाइपोटेन्यूज होता है। तो आप इक्वेशन लिख सकते हो कि ए बी का वर्ग is equal to A B का वर्ग इक्वल टू बी सी का वर्ग प्लस ए सी का वर्ग, ठीक है। ये लग गया हमारा, ये हमने लिखा है। अब यहाँ पे ए बी कितना दिया है, टेन का स्क्वायर, बी सी कितना दिया है पाँच, और ए सी की जगह हमने एच रख दिया। दस का स्क्वायर क्या हुआ, दस गुना दस, एक को एक से गुना किया, दो जीरो पीछे लगा दी, सौ। पाँच का वर्ग हुआ पाँच गुना पाँच, पच्चीस, equal to plus H square. अब ये तुम्हारा सिंपल इक्वेशंस को सॉल्व करना है। सिंपल इक्वेशंस में क्या करते हैं, पच्चीस को इधर लेके जाएंगे तो ये माइनस का निशान हो जाएगा, तो सौ माइनस पच्चीस कितना है, पचहत्तर, पचहत्तर इक्वल टू एच का वर्ग, ठीक है। तो अब एच क्या चीज़ होगी, एच को हम सॉल्व करना चाहें, क्योंकि हमारा पूरा निकला है, पूरा नहीं निकला है, एच का स्क्वायर निकल गया आपका। तो अब हम क्या करेंगे, एच निकालने के लिए हम लिखेंगे h is equal to root of seventy five, ठीक है, इसका रूट, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो बच्चों, यहाँ पर फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव आप देख लो, पंद्रह पंजे पचहत्तर होता है, ठीक है। फिर आप इसको पंद्रह को भी लिख सकते हो पाँच गुना तीन, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं पाँच गुना तीन गुना पाँच, हो गया पचहत्तर आएगा। पाँच और पाँच दो वर्गमूल हम जब सॉल्व करते हैं तो कैसे करते हैं, दो एक जैसे होते हैं तो पेयरिंग होती है, एक बाहर निकल आता है, तो हम बोल सकते हैं एच का एक पाँच बाहर निकल गया, तीन अकेला रह गया क्योंकि इसकी किसी के साथ में पेयरिंग नहीं हो सकी, ठीक है। दो दो का जोड़ा बनकर में दो जोड़े में से एक हम बाहर निकालते हैं, है ना। Root five into root five आपका क्या होता है, फाइव, इस सिद्धांत के द्वारा। तो आपका आ गया h equal to five root three metre, ये इसकी हाइट है बिल्डिंग की, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे लाइट हाउस के शीर्ष पर, ये एक लाइट हाउस है, इसके शीर्ष पर प्रकाश स्रोत है, यहाँ पे एक लाइट लगी है और जहाज़ है, यहाँ पर एक ये जहाज़ आ रहा है, इसके बीच की दूरी और जहाज़ के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। प्रकाश हाउस, अच्छा इसके बीच की दूरी और इसके बीच की दूरी ये निकालनी, ये ऊपर लाइट है, इसकी और इसकी दूरी निकालनी है। ये आपको 25 दिया है और ये आपको 180 दिया है, ठीक है। यहाँ पर भी वही है 25 180, आपको ये निकालना है। और ये आप देख रहे हो ये क्या है, हाइपोटेन्यूज है या विकर्ण है, है ना। तो ये हमने लिखा है, ये 25 है, ये 180 है, आप देख ही पा रहे हो ये हाइपोटेन्यूज साइड है। तो आप लिख सकते हो P square equal to P Q square plus Q R square, ठीक है। अब पी आर की वैल्यू हमें कितनी दी है, पी आर की वैल्यू हमें कुछ नहीं दी, हम इसको पी आर ही रख लेते हैं, ठीक है। और पी क्यू, पी क्यू हमको दिया पच्चीस, पच्चीस का स्क्वायर या पच्चीस का वर्ग, और क्यू आर हो गया एक सौ अस्सी का वर्ग। अब एक सौ पच्चीस, पच्चीस का वर्ग होता है छः सौ पच्चीस, पच्चीस गुना पच्चीस, ठीक है। ये कुछ चीज़ें आपको याद कर लेनी चाहिए। एक सौ अस्सी का कैसे करोगे, अठारह गुना अठारह आपको याद होना चाहिए। एक से बीस तक मैंने बोला है इनको लर्न कर लीजिए, सभी वर्गों को लर्न कर लीजिए। तो अठारह गुना अठारह तीन सौ चौबीस होता है। अब एक ज़ीरो और हो गया तो दो ज़ीरो पीछे लग जाएंगे, तो हम लिख सकते हैं three two four zero zero, इस प्रकार लिख दिया। अब इसको क्या करना होगा, जोड़ना होगा। यहाँ पर हमने जोड़ रखा है, इसको जोड़ के आएगा आपका three three zero two five, ठीक है। अब हमें ये तो इसके वर्ग में निकल रहा है, पी आर का वर्ग, हमें पी आर की वैल्यू निकालनी है, तो यानी कि इसका रूट निकालना पड़ेगा। आप देख रहे हो कि बहुत बड़ा नंबर है, इसके रूट्स हम निकालें तो दो तरीके हमारे पास, या तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड है, कुछ मेंटल मैथ्स के भी तरीके होते हैं, और या लॉन्ग डिवीजन मेथड जो आपने देखा था, लॉन्ग डिवीजन मेथड तुरंत वर्क करता है। तो अब हम ऐसा करते हैं, इसको लॉन्ग डिवीजन मेथड से जल्दी से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। वो हमारा कैसे होता है, पीछे से दो दो पेयरिंग करके चलो, ये सिंगल रह जाएगा, पीछे से जोड़ा बनाना होता है, हमने क्लास एट्थ में किया था। इसका जो ऊपर वाला पोर्शन है इसको मैं यहाँ लिखते फिरूंगी। तो अब अकेले तीन को सेम नंबर को सेम नंबर से करना होता है, यानी वन को वन से, टू को टू से, थ्री को थ्री से। तो आप देख रहे हो टू टू ज़ा फोर ज़्यादा हो रहा है तो मेरा वन पे टेबल जाएगा, वन वन ज़ा वन, तो थ्री में से वन गए टू, ठीक है। अब आप क्या करोगे, इस साइड में ये जो वन से किया होता है इसमें प्लस प्लस करना होता है सेम नंबर, तो यहाँ पर आ गया टू। अब यहाँ पे ये दो पेयर जो होते हैं इसको इकट्ठे उतारा जाता है, याद आ रहा है आपको, हमने क्लास एट्थ में किया था। अब यहाँ पे सेम नंबर सब्सटीट्यूट करना है। अगर मैं यहाँ पे दो लिखनी हूँ तो उधर भी दो लिखा जाएगा, दो दूनी चार, दो दूनी चार। तो मुझे कोई ऐसा नंबर सब्सटीट्यूट करना है, यहाँ डालना है जो 230 आए या 230 से थोड़ा ही कम नंबर आए, उससे अधिक नंबर ना हो। तो हम ये चेक करके देखते हैं कि ये आठ पे जाता है, है ना, ये मैंने यहाँ पे कर रखा है, आठ पे जाएगा तो 224 आएगा, ठीक है। अगर मैं इसको नौ पे कर देती हूँ, आप ये देखो तो ये नौ दूनी अट्ठारह तो होता ही है, और अट्ठारह और नाइन नाइन से एट्टी वन का आठ ये भी चला जाता है। तो आप देख रहे हो कि ये छब्बीस नंबर हो रहा है, बहुत बड़ा नंबर हो रहा है, तो नाइन पे जा नहीं सकता, ये एट पे ही जाएगा, ठीक है। तो जब आप इसको यहाँ सॉल्व करोगे तो इधर प्लस चलता है, तो ये अट्ठाईस और आठ हो जाएगा छत्तीस, और यहाँ पे अगले के लिए खाली छोड़ेंगे। जब यहाँ माइनस कर रहे हैं तो टेन में से फोर गए सिक्स, ठीक है, और ये आपका ज़ीरो हो गया, ऊपर से ये पच्चीस पूरा का पूरा उतार लिया, तो अगला हमारा गया था आठ पर, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे नंबर लिखना है थर्टी सिक्स के साथ कोई नंबर, तो अगर मैं थ्री से करती हूँ यहाँ पे थ्री थ्री, तो ये थ्री थ्री ज़ा नाइन आप देख रहे हो बड़ा नंबर आ जाता है, तो ये पॉसिबल नहीं है, तो हम इसको टू पे कर रहे हैं, टू पे भी देखो सेवन ट्वेंटी फोर बड़ा नंबर आ रहा है, तो हमें क्या करना है, seven twenty four is a big number, तो हम इसको वन पे ले जाते हैं, थ्री सिक्सटी वन, तो हमारा नेक्स्ट नंबर गया वन पर, ये माइनस हुआ, यहाँ पर आपका आ गया थ्री सिक्सटी आठ आठ, ये वन पे गया, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया थ्री सिक्स टू, तो ये आपके हो गया फाइव में से वन गए फोर, फोर, ये बारह में से छः गए छः, ये पाँच में से तीन गए दो, टू सिक्स फोर हो गया। अब ये नंबर बड़ा है और ये नंबर आपका छोटा है, तो आप क्या करोगे यहाँ पर डेसिमल लगा दोगे, डेसिमल लगा के दो ज़ीरो आ जाएगा। अब यहाँ पे मुझे एक नंबर फिट करना है, तो जैसे हम इस नंबर को देखते हैं कि हमारा कैसा नंबर वो होना चाहिए, इसको हम यहाँ पे इरेज कर देते हैं, इन नंबर्स को इरेज कर देते हैं कि वो हमारा नंबर कैसा हो। तो थ्री सिक्स टू मैं उस नंबर को देखती हूँ, सेवन पे ही ट्राई करती हूँ, जैसे three six two seven, seven seven ज़ा फोर्टी नाइन, फोर कैरी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और four eighteen, one carry, seven six ज़ा फोर्टी टू और वन, फोर्टी टू और one, forty three, four carry, seven three ज़ा ट्वेंटी वन और फोर ट्वेंटी फाइव। तो ये लग रहा है ना कि ये उसके करीब जा सकता है, तो मैंने इसको अगले नंबर को ले लिया सेवन पे और यहाँ पे लिख दिया two five three eight nine. बस इसके बाद मैं छोड़ रही हूँ क्योंकि मैं देख रही हूँ ये पूरा सॉल्व माइनस करोगे तो भी माइनस होके पूरा कंप्लीट सॉल्व नहीं हो रहा। तो अभी तक हमने one eighty one point seven निकाल लिया।
इसका जब हमने रूट सॉल्व किया तो पी आर की वैल्यू 181.7 और कुछ आगे चलेगी आपकी। जब ऐसा हो बच्चों, आपको लगे कि बहुत लंबा स्क्वायर रूट सॉल्व करने में टाइम लग रहा है, easily mostly questions prime factorisation से हो जाते हैं, लॉन्ग डिवीजन मेथड भी लंबा चल रहा है, डेसिमल में जा रहा है, तो आप चाहो तो अगर आपके पास टाइम की शॉर्टेज है तो आप इसको यहीं पर ही छोड़ दो, आपके हाफ मार्क्स ही कटेंगे आंसर नहीं रिपोर्ट करने में। यहाँ तक सारे स्टेप्स आपके ठीक है, तो स्टेप्स पे मार्क्स होते हैं मैथमेटिक्स में, बिकॉज आपको एक क्वेश्चन के पीछे पढ़ के अपना सारा कुछ छोड़ना नहीं है कि पिछले क्वेश्चन छूट जाएँ। तो मेरा सजेशन है कि जितना टाइम लिमिट हो उतना ही उसके ऊपर जाओ, हाफ मार्क्स के लिए इतना बड़ा स्क्वायर रूट सॉल्व करोगे। ओके, एक गुब्बारे का धागा तेरह मीटर लंबा है और ज़मीन से बारह मीटर ऊपर रहा है। एक ये गुब्बारा है, ये आपका ज़मीन से बारह मीटर ऊंचे जा रहा है, तो ये जैसे गुब्बारा उड़ रहा है, इसका धागा तेरह मीटर है और ज़मीन से बारह मीटर ऊंचा है। तो दीवार के आधार से, दीवार का आधार ये हुआ, दीवार के बेस से खूंटी की दूरी जहाँ पर ये बांध रखा था इसको पता करें। ठीक है, इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। ये हमने बना रखा है, ये हमारा गुब्बारा है हरे रंग का, ठीक है, ये तेरह मीटर दूरी है, बारह मीटर ऊपर उड़ रहा है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये पाइथागोरस थ्योरम कहाँ लगेगी, ये दीवार के सामने जो अपोजिट होती है इसको कर्ण मानते हैं हम लोग या हाइपोटेन्यूज मानते हैं। तो ए बी का वर्ग इक्वल टू बी सी का वर्ग प्लस ए सी का वर्ग, ए बी की जगह तेरह लिख दीजिए, बी सी की जगह जैसे हमने एक्स लिख दिया है और बारह वर्ग लिखा। आप ये फॉर्म, ये आपका पाइथागोरस प्रमेय है, इसको आप ऐसे लिख दीजिए या ऐसे लिख के हम करेंगे। तो अब ये, इसको सॉल्व कीजिए, तेरह का वर्ग क्या होता है वन सिक्सटी नाइन, मैंने बोला था आप इसको याद ही कर लीजिए। बारह का वर्ग होता है एक सौ चवालीस। अब आप इसको इधर ले आओगे तो एक सौ चवालीस इधर माइनस हो जाएगा, तो ये आपने बहुत बार करा होगा, ये पच्चीस आ जाता है इसको करके। सेम नंबर्स पाइथागोरन ट्रिपलेट में भी हमने किया था और ये आपको पता ही है कि पाँच होता है, है ना। एक्स स्क्वायर पच्चीस है, इसका मतलब क्या है कि हम ऐसे लिख सकते हैं इसको पाँच का वर्ग, है ना, तो एक्स की वैल्यू पाँच आ गई, तो ये पाँच मीटर दूरी है। ठीक है, तो आज की जो हमने थ्योरम करी है बच्चों, एक ही थ्योरम हमने करी है पाइथागोरस थ्योरम, इसको आपको दो दो तीन तीन बार लिख के इसको लर्न कर लीजिए, इसका प्रूफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चंस बहुत ही सिंपल हैं। पाइथागोरस थ्योरम हमें अप्लाई करनी आनी चाहिए। आप इस काम को करो, अपनी कॉपी में पिक मैम को सेंड करो एंड कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। ठीक है, ओके, बाय बाय।